AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि खबर AGTA के विज्ञापन की यूपीपीएससी से यूपीएसएससी डाटा पहुंचने के बाद भी विज्ञापन नहीं जारी होने का जायजा लेने पहुंचे अग्रणी भूमिका निभाने वाले प्रतियोगी छात्र अभिनव मिश्रा जी। तो चलिए इसकी विस्तृत चर्चा करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों को भी शेयर करें जिससे सभी को जानकारी मिल सके। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, देखिए, अभी पिछले ही सप्ताह में आपको ये खबर दी गई थी कि सबसे पहले तो डाटा फंसा हुआ था 906 अभ्यर्थियों का, जो सुप्रीम कोर्ट से आदेशित थे पिछली वैकेंसी के। पहले यही वैकेंसी यूपीपीएससी कराती थी। वह डाटा पहुंचाने में ये अभ्यर्थी काफ़ी मशक्क़त की। इनके मेहनत के बल पर और उसमें अग्रणी छात्रों में जो है अभिनव मिश्रा जी, ब्रजेंद्र पांडे जी और अमित शुक्ला जी, इसके अलावा भी बहुत सारे छात्र हैं। सभी ने बड़ी मेहनत की तो 906 का डाटा पहुंचा। और उसके बाद आयोग माने यूपीएसएससी आयोग में एक नई बात आती है कि चूंकि उस वैकेंसी में कुछ <clears throat> जो याची बने हुए थे तो रिस्पोंडेंट का डाटा की भी बात हो कि जिससे वैकेंसी न फंसे। हालांकि वो वैकेंसी के रिस्पोंडेंट का डाटा उसके लिए भी प्रतियोगी छात्रों को काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी। कभी कृषि भवन, कृषि निदेशालय, तो कभी यूपीएसएससी, तो कभी यूपीपीएससी। हालांकि मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में बात आते ही यूपीपीएससी से, मीन्स उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से लगभग पंद्रह सौ छाछठ या छिहत्तर का डाटा जो है, रिस्पोंडेंट का डाटा भेज दिया गया यूपीएसएससी को। अब यूपीएसएससी में ये बात थी कि बहुत जल्द ही विज्ञापन निकाल दिया जाएगा, लेकिन अभी तक विज्ञापन नहीं आया। अब विज्ञापन न जारी होने की लेटलतीफी को देखते हुए अभिनव मिश्रा जी आज की डेट में यूपी ट्रिपल एस सी पहुंची गए, जैसा कि आप थंबनेल में तस्वीर भी देख रहे हैं यूपी ट्रिपल एस सी की। और ये इन्होंने सचिव से मुलाकात किया और इन्होंने सचिव जी से मुलाकात की, जो बात जो है स्पष्ट किया, बयान बयान किया है। इनके अनुसार ये है कि सचिव जी का कहना है कि साढ़े चार सौ लगभग और पदों का जो अधियाचन था उस पर भी कार्य जारी है, या तो वो इसको छत्तीस चौवालीस में तीन हज़ार छः सौ चौवालीस का जो भर्ती है उसके बाद उसको अलग से किया जाए या इसमें। हालांकि अभिनव जी का कहना है, जो सचिव जी से वार्ता हुई, कि नहीं, दो चार दिन लेट भले हो जाए लेकिन वो साढ़े चार सौ पद छत्तीस सौ चौवालीस में जोड़ दिए जाए। मीन्स यही वैकेंसी अगर साढ़े चार सौ जुड़ जाते हैं तो मान के चलिए कि ये वैकेंसी इकतालीस सौ पदों की हो जाएगी। और हालांकि इस बात पर संतुष्टि भी बनी है, सचिव जी का भी कहना यही था कि साढ़े चार सौ जो पद है उसका भी कार्य लगभग पूरा है और उसको भी इसी में सम्मिलित करके लगभग इकतालीस सौ पदों पर AGTA का मीन्स कृषि प्राविधिक सहायक का विज्ञापन जो है जल्द ही जारी किया जाएगा। हालांकि दूसरी वार्ता ये थी कि विज्ञापन जो है बहुत जल्द जारी होने की बात की इन्होंने, तो सचिव जी ने कहा कि दीपावली से पहले पहले आपका विज्ञापन जो है जारी हो जाएगा। अभी मौके पर पेट 2023 का जो एग्ज़ाम लगा हुआ है उसके बाद ही कोई कार्य संभव है। हालांकि पेट का एग्ज़ाम कहाँ बहुत दूर है, अट्ठाईस उनतीस अक्टूबर को, मीन्स अट्ठाईस उनतीस अक्टूबर से पहले AGTA का विज्ञापन आने की संभावना नहीं है, लेकिन उसके बाद पूर्ण संभावना है और साथ में साढ़े चार सौ पद प्लस हो रहे हैं, ये भी एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। ठीक, दूसरी चीज़ इन्होंने ये भी कहा कि आप माने सचिव का जो कहना है, सचिव के अनुसार कि आप लोग कृषि मीन्स एग्रीकल्चर सब्जेक्ट पर बल दीजिए, उस पर आप तैयारी करते रहिए और साथ में ये भी है कि वैकेंसी के साथ साथ मीन्स विज्ञापन के साथ साथ, वैकेंसी मैंने कहा विज्ञापन जो वैकेंसी आनी है तो उसके विज्ञापन के साथ साथ सिलेबस भी जारी होगा।
तो ये बहुत बड़ी बात है कि जिस दिन विज्ञापन आएगा, विज्ञापन के साथ ही AGTA का सिलेबस भी रहेगा, जिससे आपको कोई हिचक नहीं रह जाएगी। तो ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट। आप निश्चिंत रहें, आप अपने एग्रीकल्चर सब्जेक्ट पर बल दीजिए, उस पर लगे रहिए और विज्ञापन आपका दीपावली से पहले हर हाल में आएगा। विज्ञापन जो है आपका जहां तीन हज़ार छः सौ चौवालीस पदों पर आना था, अब वो इकतालीस सौ पदों पर होगा। तो ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और अभिनव जी को सहर्ष आशीर्वाद। भाई ये अग्रणी भूमिका निभाते हैं, बहुत अच्छी बात है। और भी प्रतियोगी छात्र हैं, सभी की मेहनत जो है कम से कम इस वैकेंसी को पेट 2022 में ही पूरा करने की पूरी कोशिश रही इन लोगों की, तो सभी लोग बधाई के पात्र हैं। चलिए आज की न्यूज़ में बस इतना ही। नेक्स्ट कोई अपडेट मिलती है वो अपडेट आपके सामने होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.